जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से मैं यहाँ पर BTSC trade instructor के रिगार्डिंग में बना हुआ हूँ पूरा, है ना। आज आज मैं बताने वाला हूँ कि क्यों जो है Court Case हुआ और किन्होंने Court Case किया है, किसके रिगार्डिंग Court Case हुआ है और अभी कितना टाइम लगेगा, क्या इसके रिगार्डिंग जो है अभी जो है RESULT में कुछ प्रभाव पड़ सकता है, क्या RESULT आने में लेट हो सकता है, क्या वैकेंसियों में कुछ अंतर हो सकता है, सभी जानकारी मैं आज ए टू जेड देने वाला हूँ। टेंशन मत लीजिए, सभी कुछ थोड़ा मैं जानकारी को इकट्ठा करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, इसलिए मैं वीडियो लाने में थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन आज पूरा जो है संपूर्ण जानकारी आपके साथ में शेयर करता हूँ। चलिए देखते हैं, आप लोगों को जैसा दिख रहा होगा क्या हुआ Court Case का, आखिर क्यों हुआ Court Case, आज हम लोग जानेंगे पूरा डिटेल में। पहले तो मैं बता दूं, जो Court Case हुआ है भाई साहब, जो Court Case हुआ है वो क्यों किया गया है और किन्होंने किया है ये Court Case, वो देखते हैं पहले। ओके, क्यों हुआ है ये Court Case, वो चीज़ हम लोग जानते हैं पहले। यहाँ पे Court Case जो हुआ है, जैसा कि हम लोग जानते हैं, ये जो फॉर्म भरा है, ये फॉर्म किन किन लोगों ने भरा था, तो सी I T S और नॉन सी I T S दोनों यहाँ पर भरा गया था। ओके, कौन कौन लोगों ने भरा था, तो सी I T S और नॉन सी I T S दोनों यहाँ पर भरा गया था, है ना। सी I T S और नॉन सी I T S दोनों, दोनों के द्वारा भरा गया था यहाँ पर, जैसा कि हम लोग जानते हैं। ओके, लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर हुआ क्या है कि दो चीज़ें निकल करके आई है यहाँ पर। क्या क्या चीज़, एक तो जो पहले से जो जॉब कर रहे हैं आईटीआई के रिगार्डिंग, आईटीआई के रिगार्डिंग जो पहले से आईटीआई में जो है जॉब कर रहे हैं, मतलब आईटीआई इंस्ट्रक्टर में, जो कि बोल सकते हैं, रहते हैं ना, कॉन्ट्रेक्चुअल नहीं बोल सकते उनको, गेस्ट लेक्चर, गेस्ट फैकल्टी जो रहते हैं, है ना, इन लोगों ने भी मुद्दा उठाया है। जो गेस्ट फैकल्टी है यहाँ पर, इन लोगों का कहना है क्या कि इन लोगों को जो है, इन लोगों को जो है वेटेज दिया जाए उसमें, बात समझ रहे हैं, इन लोगों को क्या है वेटेज दिया जाए। क्या है, इन लोग का जो है गेस्ट फैकल्टी ख़त्म कर दिया था ऑलमोस्ट, क्योंकि रिक्रूटमेंट होने वाली थी ये। ओके, लेकिन फिर जो रिक्रूटमेंट में थोड़ा टाइम लगा तो गवर्नमेंट ने बोला है कि अभी जब तक जो है रिक्रूटमेंट नहीं होती है तब तक आप लोग पढ़ाइए। लेकिन तभी तभी इन लोगों ने क्या किया है, गेस्ट फैकल्टी वालों ने यहाँ पर जो है उन लोगों ने कहा है कि मुझे वेटेज दिया जाए उसमें आईटीआई ट्रेड इंस्ट्रक्टर में, ओके, जो DIPLOMA और DEGREE वालों के लिए था, है ना। पहला केस तो ये उठा है। दूसरा केस क्या है, सीआईटी और नॉन सीआईटीएस वालों के लिए। सीआईटीएस और नॉन सीआईटीएस वालों के लिए क्या उठा है यहाँ पर, चूँकि क्या हुआ है ना, जो भी सीआईटीएस किए हुए हैं, है ना, मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा मतलब बुरा भी लगेगा यहाँ पर, सी आई जो भी सीआईटीएस किए हुए हैं वो सीबीटी एग्जाम में जो है ना, जो मिनिमम मार्क्स जो 40 है वो नहीं ला पा रहे हैं। बात समझ रहे हैं आप लोग। जो सीबीटी कंडक्ट हुआ था इसमें जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क जनरल के लिए जो 40 था, ये बहुत सारे लोग, बच्चे लोग यहाँ पर फेल होते हुए नजर आ रहे हैं, बात समझ रहे हैं, जिसके कारण इन लोगों ने केस किया है क्या कि सीबीटी कंडक्ट नहीं किया, सीबीटी को जो है यहाँ पर जो है वेटेज नहीं दिया जाए, हम लोग का जो भी सीआईटीएस जो जिन्होंने किया हुआ उन लोग का डायरेक्ट रिक्रूटमेंट लिया जाए on the basis, on the number basis जैसे पहले किया जाता था। लेकिन ऐसा एडवर्टाइजमेंट में ऐसा कुछ मेंशन नहीं था। ओके, यहाँ पर सीबीटी यहाँ पर कंडक्ट किया गया तो सीबीटी के आधार पर ही लेना चाहिए, है ना। लेकिन चूंकि यहाँ पर सीआईटीएस वालों का नंबर चूंकि कम आ रहा है, जैसा कि मेरा मानना है, केस सीआईटीएस वालों और गेस्ट फैकल्टी के द्वारा किया गया, बाकी नॉन सीआईटीएस वाले क्यों करेंगे, बात समझ रहे हैं आप लोग, ये चीज़ तो है यहाँ पर, ठीक। तो इन लोगों ने कहा है क्या कि हम लोग का जो है वहाँ पर वेटेज नहीं दिया जाए यहाँ पर किसको, तो सीबीटी मार्क्स को, ठीक, डायरेक्ट नंबर बेसिस पे ही जो भी सीआईटीएस का नंबर, DIPLOMA का नंबर, DEGREE का नंबर या फिर जो भी एक्सपीरियंस का नंबर ऐड होता है वो सब यहाँ पर ऐड करके हम लोग का जो है सिलेक्शन करवाया जाए। तो ये बात यहाँ पर ये निकल कर के आई है, दो केस हुआ है यहाँ पर, ठीक। लेकिन केस से यहाँ पर उतना मायने नहीं रखना है। इन लोग सोच रहे हैं क्या कि जैसे जो BTSC ANM वालों के द्वारा उसमें क्या है, एडवर्टाइजमेंट में एएनएम में कुछ ना कुछ मिसिंग था, जिसके कारण वो Court Case जो है बीटीएससी हार गया था और जो पक्ष जो है कैंडिडेट के तरफ चला गया था। लेकिन इसमें मेरा जैसा मानना है इसमें ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। अगर मैं Court Case के बारे में बताऊँ, अगर मैं Court Case के बारे में बताऊं, ये देखिए ये Court Case का है पूरा मामला, ठीक। यहाँ पर जो मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, सबसे पहले जो है यहाँ पर देखिए एडमिशन जो फ्रेश केस का हुआ था कब हुआ था वो देखिए, ये 8 नवंबर 2023 को यहाँ पर केस कर दिया गया था, ठीक। उसके बाद धीरे धीरे यहाँ पर डेट दी गई है, 8 नवंबर के बाद 30 नवंबर, फिर 13 दिसंबर, 18 दिसंबर, 17 फरवरी, फिर 28 फरवरी लास्ट था। और अभी जो है और अभी जो है फिर नेक्स्ट जो डेट दिया गया है 19 मार्च 2024 को, है ना। हर एक दो दो सप्ताह जो है यहाँ पर एडजर्न किया जा रहा है बार बार कि अगला दो सप्ताह इसके लिए दिया जाता है। तो अभी Court Case में क्या निकल करके आने वाला है अभी तो थोड़ा इंतज़ार करने वाला है, इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन मुझे जैसा लगता है कि इसमें कुछ जो है संशोधन नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट में दिया गया था साफ-साफ कि किस हिसाब से यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। तो ये बेमतलब का यहाँ पर कुछ करने होने वाला नहीं है यहाँ पर। ओके, आप लोग टेंशन ना टेंशन ना लें, जो भी जिनका मार्क्स बन रहा है वो लोग निश्चिंत रहें, डॉक्यूमेंट बनवा करके रेडी रखें। थोड़ा सा लेट हो सकता है निकलने में RESULT या फिर जो भी COUNSELLING होने वाला है, क्योंकि अभी लोकसभा का इलेक्शन भी आने वाला है, तो ज़्यादा चांसेस है कुछ ना कुछ लेट हो सकता है। और थोड़ा इधर Court Case का मामला भी फंस गया है तो थोड़ा सा लेट हो सकता है, उसके लिए आप लोग निश्चिंत रहिए, ठीक। ये तो आए दिन होते रहते हैं, अभी आजकल जो भी जो है एग्ज़ाम निकलते हैं, ठीक। अभी देखिए क्या है, होप बढ़िया हो, जो भी होगा बढ़िया। तो किन्हीं किन्हीं ना किन्हीं के लिए बढ़िया ही होगा। लेकिन यहाँ पर जो सी आई जो केस किया गया है वो सी I T वालों, सी I T candidate के द्वारा और गेस्ट फैकल्टी वालों के लिए ही किया, द्वारा ही किया गया है, ठीक। और बाकी तो इसमें अभी कुछ मामला अभी सामने नहीं आया। बाकी 19 मार्च को देखिए यहाँ पर क्या होता है, अभी क्या इसमें जो है सुनवाई निकल करके आती है वो देखिए, या फिर और आगे डेट पड़ेगा क्या, अभी क्या होगा इसके बारे में कोई भी अभी खबर नहीं है, ठीक। बाकी जो ये मेन जो मुद्दा यही है यहाँ पर। बाकी जो है RESULT में मुझे लगता है कोई भी तरह का यहाँ पे बदलाव नहीं होना चाहिए मेरे समझ से। बाकी अगर होगा तो फिर देखिए जो नॉन सी I T S वाले हैं उन लोगों को बहुत बड़ा यहाँ पे झटका लग सकता है, बात समझ रहे हैं। अगर सी I T S वालों के पक्ष में अगर ये मुद्दा चला जाता है कि नहीं नंबर बेसिस पे होगा तो नॉन सी I T S वाले तो ऐसे ही छट जाएंगे, बात समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पे जो है ऐसे तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि सी यह एडवर्टाइजमेंट में पूरा तरीके से दिया गया था कि सीबीटी के रिगार्डिंग यहाँ पे एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, बात समझ रहे हैं आप लोग। तो इस वीडियो में ज़्यादा नहीं, इतना ही मैं बताना चाहता हूँ कि जो गेस्ट फैकल्टी वालों ने अपना वेटेज मांगा है और सी I T S वाले बोल रहे हैं क्या कि हम लोग को जो है सीबीटी यहाँ पर कंसिडर ना करके जो है नंबर बेसिस पर यहाँ पर जो है सिलेक्शन किया जाए ट्रेड इंस्ट्रक्टर का, बात समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पर नॉन सी I T S वाले क्या करेंगे, जब आप लोगों ने दिया है भरने के लिए तो नॉन सी I T S वाले फिर कहाँ जाएंगे, ये तो टोटली यहाँ से फिर छट ही जाएंगे ना। तो वो चीज़ यहाँ पर उठ करके आया। बाकी इसका जो है 19 मार्च को क्या होगा यहाँ पर देखते हैं, 19 मार्च को यहाँ पर क्या निकल के क्या आने वाली है, मैं अपडेट इसके बारे में आप लोगों को करता रहूँगा। बाकी जो आईटीआई किए, जो आईटीआई किए हुए इलेक्ट्रीशियंस है, है ना, उनके लिए बढ़िया वैकेंसी अभी बीएसपीसीएल वालों के लिए, बीएसपीसीएल के द्वारा निकल करके 2000 सीट्स का वो भरिए आप लोग। 1 अप्रैल से भराने वाला अभी थोड़ा टाइम है, लेकिन उसको भरिएगा जरूर। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में पूरा मतलब कि डिटेल लेकर के 19 मार्च को क्या हुआ। ओके, धन्यवाद।